नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास वन प्लस का कोई भी PHONE हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यहां पे बताने वाला हूं कि आप किस तरह से call forwarding कर सकते हैं और call forwarding अगर है तो कैसे आप हटा सकते हैं। मेरे पास है वन प्लस का नोट टू, आपके पास कोई भी PHONE हो आप फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको डायलर को ओपन कर लेना है। अब डायलर को ओपन करने के बाद थ्री डॉट पे जाएंगे, सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप का इंटरफेस दिखेगा। और अगर आपका पुराना है फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। वैसे अपडेट करने वाली वीडियो इस तरह का अगर लाना चाहते हैं इंटरफेस तो आई बटन में वीडियो का लिंक है, आप देख लीजिएगा, पूरा प्लेलिस्ट है। अब यहाँ पे आपको कॉलिंग अकाउंट का ऑप्शन दिखता है, कॉलिंग अकाउंट का ऑप्शन पे जाना है। इसके बाद आपको करियर कॉल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पे जाना है। इसके बाद call forwarding के ऑप्शन पे आपको चले जाना है। अब जैसे ही जाओगे यहाँ पे call forwarding आप देख सकते हैं कि यहाँ पे रीडिंग हो रहा है स्टेटस। तो यहाँ पे स्टेटस रीड हो चुका है, यानी कि अभी कोई भी call forwarding activate नहीं है। तो ऑलवेज फॉरवर्ड का ऑप्शन है, यानी कि हर कंडीशन में कोई भी PHONE आए, चाहे आपका PHONE बंद है या कैसा भी हो, या बिजी हो या आउट ऑफ रीच हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, सारा का सारा कॉल अगर फॉरवर्ड करना चाहते हैं तो आप इस वाले ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। दूसरा होता है when busy, जब आप बिजी होते हो उस कंडीशन में कॉल फॉरवर्ड करना है तो जब आप पिकअप नहीं करते हो यानी कि when unanswered, और यहाँ पे when unreachable, जब आपका PHONE नेटवर्क क्षेत्र से बाहर होता है। तो यहाँ पे मैं जैसे आपको जिस मर्जी सिचुएशन को आप चूज कर सकते हो, यहाँ पे मैं फर्स्ट वाले को चूज कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आप देखो प्लस का एक आइकन होता है, प्लस के आइकन को पे क्लिक करके आप कोई कॉन्टैक्ट वगैरह ऐसे ऐड कर सकते हो, या फिर आप यहाँ पे अपनी मर्जी से कोई नंबर डाल सकते हो। ओके, जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ, यहाँ पे nine seven three five three four three zero, कोई भी एक नंबर डाल देता हूँ मैं। और इस तरह से नंबर डालने के बाद जो साइन था उस पर टिक करूँगा तो इस तरह से call forwarding मेरा लग जाएगा। अब call forwarding अगर आपका लगा हुआ है तो आपको पता कैसे चलेगा, आपको यहाँ पे ऊपर स्टेटस बार में call forwarding का एक आइकन बन के आता है। और एक चीज़ ध्यान देना है कि अगर आपने दो सिम लगा रखा होता तो यहाँ पे जिस सिम के लिए call forwarding activate है वो सिम यहाँ पे दिखाई देगा, जैसे सिम टू या सिम वन यहाँ पे लिखा हुआ होगा। अगर आपको हटाना है call forwarding तो आपको क्या करना है, सिमिलरली डायलर पे जाना है, सेटिंग पे जाना है, इसके बाद आपको कॉलिंग अकाउंट पे जाना है और आपको चले जाना है करियर कॉल सेटिंग पे। और इसके बाद आपको यहाँ पे call forwarding का ऑप्शन होता ही है, आपको इसको ओपन कर लेना है। थोड़ा सा टाइम लगता है क्योंकि ये आपके सिम की सेटिंग होती है, करियर की सेटिंग होती है, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना होता है। और किसी केस में हो सकता है कि आपका एरर आ रहा हो तो सिम को निकाल करके वापस से सिम को डाल लेना है।
तो यहाँ पे हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे स्टेटस आ चुका है। अगर बंद करना है तो आप सिंपली इसको इस तरह से टर्न ऑफ कर सकते हो। ओके, तो इस तरह से आप call forwarding कर भी सकते हो और call forwarding हटा भी सकते हो। ओके, और किसी किसी कंडीशन में होता है कि आपके नंबर पे PHONE नहीं आता है, तो उस कंडीशन में भी आपको ये वाला स्टेटस चेक कर लेना चाहिए एक बार। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।